Hello friends, welcome to my tet cless. Friends, आज हम देखेंगे hamaara paryaavaran ये बुक के बारे में थोड़ी सी जानकारी। फ्रेंड्स, आपको पता है अभी जो 2018 में आपका टीटी का एग्जाम हुआ था, फर्स्ट पेपर जिसमें पर्यावरण का पार्ट था, वहां से अकेले 12 क्वेश्चन इस बुक से आए हैं। सोचिए ये बुक आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। नाम है hamaara paryaavaran, उच्च प्राथमिक स्तर के लिए है, यानी कि इस बुक को क्लास 6, 7 और 8 तीनों ही स्टूडेंट्स इन्हें पढ़ेंगे। और ये बुक जो आप देख रहे हैं ये, अ, आपकी सरकारी विद्यालय की बुक है और ये 2019 और 2020 के लिए प्रकाशित हुई है। और सबसे बड़ी बात कि ये बुक आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट है, अभी मैंने कहा ना कि 12 से 13 क्वेश्चन आपके इसी बुक से आए थे। प्रूफ के रूप में मैं आपको कुछ दिखा भी सकती हूँ। ये देखिए आपकी यहाँ पे विषय सूची है और इसके बाद अलावा मैं आपको यूपीटीटी का 2018 का जो बुकलेट है वो दिखाती हूँ मैं। ये देखिए 2018 की ये बुकलेट है और फर्स्ट ये देख सकते हैं आप, अ, फर्स्ट पाली यानी कि फर्स्ट पेपर का है। और ये देखिए आपका पर्यावरण का पार्ट है। यहाँ पे देखिए जो मैंने निशान लगाया है ना ग्रीन पेन से, वो सारे क्वेश्चन आपके इसी बुक से आए हुए हैं, इसलिए ये बुक आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। क्वेश्चन क्या है एक बार देख लेते हैं। किस गैस के वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का पानी अम्लीय हो जाता है? ये एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखती चलती हूँ। ये एक क्वेश्चन आपका इसी बुक से आया था। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए आपका आ जाता है वर्षा जल संग्रह, जो वर्षा वाले टॉपिक से आपका आया है, ये दूसरा क्वेश्चन। भारतीय गैंडा कहाँ संरक्षित है, ये आपका तीसरा क्वेश्चन। और ये चौथा क्वेश्चन है कि पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है किस तरह से होता है, ये बताना था। और यहाँ पे ये आपका पांचवा क्वेश्चन कि कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण से अधिक मात्रा में उपस्थित है। और ये सारी ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना पाठ्य सूची, इन सभी में आपके सब कुछ आपके ये क्वेश्चन मिलेंगे। इसके अलावा मैं आपको और क्वेश्चन दिखाती हूँ। ये तो सिर्फ 5 क्वेश्चन हैं। ये देखिए आपका यहाँ पे एक अगला क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन है, ये आपका पीने के लिए सुरक्षित पानी को क्या कहते हैं, ये आपके जल टॉपिक से आया हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी की भोपाल गैस त्रासदी इनमें से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी, ये आपका सातवां क्वेश्चन जो इसी बुक से आया है। अब सब चीज को मैं इस तरह से खोल के दिखा देती हूँ आपको कि सारे क्वेश्चन आपके कहीं से नहीं आए हैं, वरन आपके यहीं से आए हैं। देखिए ये आपका देखिए भोपाल गैस त्रासदी है जो 1986 में यूक्रेन चेरनोबिल स्थित परमाणु ऊर्जा संस्थान में भीषण नाभिकीय दुर्घटना हुई थी और इसमें कौन सी गैस निकली थी, आपको यही प्रश्न आपका है यहाँ पर। और एक प्रश्न जो अभी आपने देखा था कि अम्लीय वर्षा क्यों होती है, तो ये देखिए वो प्रश्न भी आपका यहीं पर है। कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना है कि आपके यहाँ से सारे क्वेश्चन आए थे। और देखिए 7 क्वेश्चन आपने देखे, आठवां क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन आपका लास्ट इस बुक के लास्ट में पर्यावरण कैलेंडर दिया हुआ है, वहां से आपका ये प्रश्न आया हुआ है। और यहीं पे देखिए नौवां प्रश्न हम कहे तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधों में से किसे सोख लेती है या आप कौन सी गैस है वो बताना है। दसवां प्रश्न कहें तो अपशिष्ट उत्पादों को खाने वाले जीवों को क्या कहे जाते हैं, तो ये आपका यहाँ से आया था, प्राकृतिक में आपका ये आ गया, यानी कि दस क्वेश्चन तो आप देख ही रहे हैं। अब देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, मीना माता रोग ऐसी मछली खाने से होता है जिसमें कौन सी मात्रा पाई जाती है, ये प्रश्न भी आपका इसी बुक में मिलेगा। और साथ ही ये देखिए आपका बारहवां प्रश्न, यह रेड डाटा बुक किससे संबंधित है, ये जीवों संबंधित जो आपका है वन्य एवं वन्य जीव, इसमें आपको ये मिल जाएगा। यानी कि आप देख सकते हैं कि 12 क्वेश्चन अकेले इस बुक से आए हैं, तो ये बुक आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट हो सकती है ये आप समझ समझ सकते हैं। केवल ये फर्स्ट पेपर के लिए नहीं वरन आपके सेकंड पेपर के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि पर्यावरण का एक पार्ट आपका सेकंड पेपर में भी आपको पढ़ना है। तो ये बुक आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये बुक मैं पूरी तरह से टॉपिक वाइज से कंप्लीट कर चुकी हूँ और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, एक बार आप लोग जाके वहां से टॉपिक वाइज हर एक वीडियोस को देख ले ताकि आपका यहाँ से कोई भी प्रश्न छूटने न पाए। तो फ्रेंड्स यही बात आपको बतानी थी कि इस बुक की क्या अहमियत है आपके टीटी को लेकर। तो फिलहाल ये केवल इतनी ही बात है, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा इस पूरी बुक की प्लेलिस्ट का, तो वहां से जाके आप इन सभी वीडियोस को देख लें। तो फिलहाल के लिए केवल इतना, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।